आपका स्वागत है और संस्थान पर व्याख्यान के इस नए सिरीज में हम लोग आज एक संगठन पर बातचित करेंगे उसका नाम है डारेक्टरेट निदिसाले यह ध्यान रहे कि निदिसाले राज के स्थर पर अधिक होते हैं केंद्र के स्थर पर नहीं होते हैं यह ऐसा नहीं है कि केंद्र के स्थर पर हो ही नहीं सकते हैं लेकिन उसे कम से कम रखा जाता है इसका पहले कारण हम लोग समझ लें भारत संगिये प्रकार की संधात्नों के यदि भारत के समिधान के अनुशेद एक को देखें तो उसमें यह कहा गया है कि भारत एक राज्यों का संग होगा इंडिया देट भारत सेल्वी यूनियन अफ स्टेट तो राज्यों का ये संग है केंद्र के अपनी अलग भूमी या अपनी अलग नागरिक नहीं होते हैं तो जो भी नीतियों का क्रियान्वेन करना पड़ता है वह राज्यों में ही करना पड़ता है इस उद्देश से निदेसालें डामक संगठन बनाया गया जिसको मंत्राले या विभाग से जोड कर रखा जाता है ताकि जो भी विभाग या मंत्राले की नीतिया है उसका उक्रियान बिन करे यद दपी केंद्र में भी अपवाद जनक परिसिती में कुछ नेदे साले देखने को मिलते हैं जैसे डिरेक्टरेट अब सफलाई इंडिस्पोजल जैसे लोगपाल के बाद विजलेंस पर डिरेक्टरेट बनाये गया है लेकिन उनकी संख्यां कम होती है जबकि राज्यों में इनकी संख्यां अधिक से अधिक देखने को मिलते हैं यह ध्यान रहे पहले कि इनकी भूमी का पहले हम लोग जानेंगे अगर किसे स्टेट का एक्जाम आप देने जाते हैं डिरेक्टरेट के बारे में पूछें जैसा राजस्थान एड्मिस्टरेटिव सर्वेस आरेस की परिक्षा में पूछा गया था तो अगर आपसे सवाल पूछें तो आप बताएं यह कारेकारी संगठन होते हैं इनकी भूमी का पहले जानने हैं हम लोगों को कि भूमी काई क्या क्या हैं तो चार-पाइक चीजों का अध्यान रखें सबसे पहला फर्स्ट और फॉर्मोस्ट पॉलेसी एग्जेक्यूशन नीतियों का क्रियान वाएं दूसरा जो भी संबंधित पिसे वस्तु पर होंगे चाहे सिक्षा स्वास्त वन किसी पर उसके करमचारियों पर अनुसासनात्मा कारवाही करना तीसरा टेक्निकल एडवाईस तू दे कंसर्णिंग मिनिस्टर या आपकों सम्बंधित मंत्री को तक्निकी सलाह देने का भी काम करते हैं चौथा राज्यलोक सेवा योग को तक्निकी सेवाओं की भरती में योगदान देते हैं इतना ही नहीं नेदे साले जो होते हैं वह अंतर रास्ट्रिय और रास्ट्रिय स्थर के जो सम्मेलन हैं उनको छोड़कर अंतरा राज्य और थात इंटरा स्टेट कॉंफरेंस जो किसे विष्य वस्तूपर होगा उसमें वह मदथ करते हैं और अपने जो करमचारी हैं उनमें कौन-कौन पाटिसिपेट करेगा उनका वो सहयोग उसमें किया करते हैं तो यह सारी भूमिका इनके तरफ से हैं मुख्य परिक्षा में सचिवाले बनाम निदे साले के बिवाद पूछे जाते हैं आपसे पूछ भी सकते हैं गवर्णिंस में भी तो उसके लिए इतना समय तो नहीं होता है यहां पर वों लोग अच्छा में वह डिटेल से बात करते हैं पर उन्त बहुत सौट में मैं आपक एन दो काम करते हैं कि म junction पूलीस में देखेंगे शेटरों में चली जाती आदेल Kab यै तो एपने आपको मुख्याले से दूर समझने लगते हैं मउन्तरी से दूर समझते हैं वहीं होम सेक्रेटरी या चीब सेक्रेटरी मुख्यु tent Kelli तो कहीं न कहीं वो psychology जो है वो एक अलगाव वाद की इसमें देखने को मिलने लगती है दूसरी ये कि अंग्रेजों के समय से ही सचीव सब्द जो है बड़ा पावरफुल रहता था secretary, principal secretary, chief secretary ये सब सब्द बहुत सब्दा के केंदर समझे जाते थे अगर आपके नाम में सचीव नहीं लगा है तो ऐसा माना जाता था कि कोई दम नहीं है ऐसे नौकरी में इसा director, सलाहकार ये सब कोई नाम बहुत महत्पूर नहीं माना जाता था ये ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ ऐसी कमीटियां जो भी बनाई गए वो कमीटियों का यही तर्ख है उनके पीछे जैसे वेस्ट बेंगौल की एक रॉलेंट्स कमीटी थी जिन्होंने यहीं बात कहा नम्बुद्री पाजी के नित्रत नमें केरला की एक कमीटिय थी जो हमने यहीं कहा राजस्थान प्रसास्निक सुधारायोग उनिए 162 में था उन्होंने भी यहीं बात कहा प्रथम प्रसास्निंग सुधारायोग जिसके पहले चेर्मेन मुरार्जे देसाई थे जब वो डेपटी प्राइमिनिस्टर हो गए तो के हनमन थाया उसके चेर्मेन बने और वो भी ऐसी ही बात कहती है तो इस तरीके से अगर हम देखते हैं तो डिरेक्टरेट के स्थर पर साइकलोजिकल प्राब्लेम अधीक है यह द भी कुछ प्रैक्टिकल प्राब्लेम भी है जो सच्चवाले है या विभाग है उसमें आईएस ओफिसर का प्रभाव रहता ही है नेदे सालेयों में भी उनका अधीक रहता है उसका अधिक्तम चेर परसन अर्था डिरेक्टर वो भी आईएस ओफिसर ही होते हैं आप उधारन के लिए देखिए जैसे कोई व्यक्ति एग्रिकल्चर का पढ़ाई करें और वो जिला क्रिसी पदाधिकारी बनें और धेरे-धेरे क्रिसी नहीं आगे बढ दोनों के जो करमचारी हैं सची वाले और निदे साले के उनमें समानकार के लिए समानवेतन का सिद्धान ठिक से लागू नहीं है दोनों में पैसे की चुनातियां देखने को मिलती हैं आप वैसे ही देखेंगे तो आईएस और आईपेस के करियर में एक समय के बाद काफी हो जाता है सुपर टाइम स्केल और बाकी चीजें सर्विस कंडिशन बहुत अच्छी हैं सची वाले ओं में वैसा निदे साले में नहीं है और ट्रेनिंग प्रग्राम और करियर डेवलप्मेंट जेतना बढ़िया जेतना रोबस्ट और सची वाले में दिखाई देता है उत सबसे पहले मनोवैज्यानिक समस्य का इलाज करना होगा वो मद्ध प्रदेश की सरकार ने कर दिया है आज पूरे भारत में सारे राज्य उसका निकल कर रहे हैं वो सबसे पहला यह कि जो नेम है डेजेगनेशन उसको चेंज करना होगा जैसे डीजीपी कम प्रिंसपल सेक् क्या रखा हुआ है रोमियो जूलियेट का आप देखे होंगे फिल्म और आपू पन्यास भी सेक्स पियर का पढ़े होंगे इसमें कहा गया है कि गुलाव का नाम बदलने से उसकी कुसवू नहीं बदलती है नाम रख दीजे मद्ध पदेश्तिया इसा नाम कर दिया निदे दोनों का कारयाले एक ही कैमपस में हो एक ही सिल्फी हो इक झासे हो दोनों के लोग फील ना हो कि मेरा थोड़ा छोटा सा अधारन है उनका अच्छा है मतब जो सवानकार के लिए समान PvEतन के सिध्धान बद्यान को धियान में रखते हुए एक जैसे चैलेंजिस हो तो एक बंद अच्छे रहें एक साथ ट्रेनिंग करवाईए और कोशिस करिए कि ऐसा फिल ना हो किसी तरीके से कि सची वाले के करमचारी मंत्री महोदय के नजदीक हैं उनके दिलों में हैं और निदेसाले वाले दूर होते हैं तो ऐसी भावनात्मक्त समस्याओं का समधान भी करें साथ अब जाकर निदेसाले बहुत बहतर हो सकते हैं भारत में निदेसाले का बहुत कारेकुसल तरीके का होना बहुत ज mêmes sort करना है तो governance में direct rates को अच्छा करना पड़ेगा ये भविस के प्रस्ण कभी बनेंगे आप इसके लिए तैयार करके रहिएगा अगले फिर किसी संगठन के साथ हम वो जल्दी मिलेंगे थैंक्यो धन्यवाद